Assalamu alaikum everyone. So in this video we are going to do premenstrual syndrome. ठीक है, अब premenstrual syndrome बेसिकली होता क्या है, ठीक है। देखो हमारे पास occurrence of cyclic, somatic, psychological and हमारे पास इमोशनल सिम्टम्स। ठीक है, क्या होता है हमारे पास पेशेंट में साइक्लिक ये सिम्टम्स हो रहे होते हैं। ठीक है, कौन कौन से? सोमैटिक, साइकोलॉजिकल और इमोशनल सिम्टम्स। ठीक है, और ये जो सिम्टम्स होते हैं ना ये बेसिकली हमारे पास कब होते हैं? During luteal phase of the cycle, menstrual cycle के ल्यूटल फेज़ में होता है। ठीक है, जब हमारे पास ल्यूटल फेज़ कौन सा होता है जिसमें प्रोजेस्टेरोन का लेवल हाईएस्ट होता है, ठीक है, तब हमारे पास ये सिम्टम्स आ रहे होते हैं। ठीक है, अच्छा, और जब हमारे पास साइकिल ख़त्म हो जाती है ना, ठीक है, हमारे पास साइकिल सीज हो जाती है तो सिम्टम्स भी ख़त्म हो जाते हैं। ठीक है, किस फेज़ में था? प्री मेंस्ट्रुअल फेज़ या ल्यूटल फेज़ में हमारे पास ये सिम्टम्स थे। ठीक है, अच्छा जी, इसके अलावा हमारे पास एक चीज़ होती है जिसको हम कहते हैं premenstrual सिंड्रोम, तो मैंने आपको बता दिया जिसमें आपकी सोमैटिक, साइकोलॉजिकल, इमोशनल चेंज हो रही है। ठीक है, इसके अलावा प्री मेंस्ट्रुअल डिस्फोरिक डिसऑर्डर होता है। ठीक है, अब pre menstrual dysphoric disorder basically ये होता है ना कि फिजिकल सिम्टम्स नहीं होते पेशेंट में, ठीक है, लेकिन साइकोलॉजिकल सिम्टम्स प्रेजेंट होते हैं, तो उसको आप डिस्फोरिक सिंड्रोम कहते हो। ठीक है, अब पेशेंट में आपकी एटियोलॉजी की अगर हम बात करें ना तो प्री मेंस्ट्रुअल जो आपका सिंड्रोम है वो किन कॉजेज़ की वजह से हो सकता है? या तो इडियोपैथिक होगा, ठीक है, या तो स्टेरॉइड हार्मोन के लेवल जो है वो ऊपर नीचे हो गए, या तो एस्ट्रोजन का लेवल जो है हमारे, सॉरी सेरोटोनिन जो हैप्पी हार्मोन होता है उसका लेवल कम होता है, या हमारे पास कोई जेनेटिकल कंपोनेंट्स हो सकते हैं। फिर इसके बाद हमारे पास कोई रिस्क फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि कोई बंदा कैफ़ीन ज़्यादा ले रहा है, स्ट्रेस में है, डिप्रेशन में है, उसकी एज ज़्यादा है, विटामिन मिनरल नहीं ले रहा और फैमिली हिस्ट्री उसकी ऐसी है, ठीक है, तो उसमें हो सकता है। ठीक है, दोबारा आपको बता देता हूँ, एटियोलॉजी में या तो इडियोपैथिक हो सकता है, सेक्स हार्मोन का लेवल ज़्यादा या कम हो गया, ठीक है, मेंटेन नहीं है, सेरोटोनिन हैप्पी हार्मोन का लेवल कम है, जेनेटिकल कंपोनेंट्स हैं। इसके अलावा रिस्क फैक्टर्स में आपकी कैफीन आ जाती है, stress, depression, increasing age, low diet of vitamins and mineral, family history, ये सारी चीज़ें। ठीक है, अब टाइप्स की अगर आप बात कर रहे हो ना तो हमारे पास माइल्ड, मॉडरेट और सवेयर हो सकता है। ठीक है, अब माइल्ड में क्या होता है? माइल्ड में हमारे पास जो सिम्टम्स होते हैं ना, उसमें हमारे पास माइल्ड में सिम्टम्स जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं, लेकिन नॉर्मल एक्टिविटी बंदा कर सकता है। ठीक है, और जो मॉडरेट होता है उसमें भी सिम्टम्स होते हैं, लेकिन मॉडरेट जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो मॉडरेटली अफेक्ट होती हैं, और सवेयर में सिम्टम्स भी प्रेजेंट होते हैं और एक्टिविटीज़, नॉर्मल एक्टिविटी जो लाइफ की होती हैं वो भी हमारे पास सवेयरली अफेक्ट होती हैं। ठीक है, अच्छा जी, अब क्लिनिकल फीचर्स में आती हैं तो प्री मेनोपॉजल सिंड्रोम में क्या क्या हो सकता है। ठीक है, देखो सबसे पहले पेशेंट में आपको मैंने बताया है कि सोमैटिक चेंजेस होती हैं। सोमैटिक चेंजेस में क्या होगा, पेशेंट का एब्डोमिनल पेन हो रहा है, ब्लोटिंग हो रही है उसकी, ठीक है, इसके अलावा उसको साइक्लिक वेट वेट गेन हो रहा है। ठीक है, पेशेंट में मैस्टल्जियाज हैं, ठीक है, मैस्टल्जिया हो रहा है पेशेंट को, ठीक है।
ठीक है, ब्रेस्ट रीजन में पेन हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा पेशेंट में हमारे पास जो है वो हेडेक और डिप्रेशन वगैरह भी हो रहा है, फटीग, हेडेक, डिप्रेशन, ठीक है। तो ये ऊपर वाले जो मैंने आपको बताया ना, bloating, abdominal cramp, cyclic weight gain, mastalgia, fatigue, headache, ये सारी आपकी चीज़ें हो गई सोमैटिक चेंजेस में। फिर आपकी साइकोलॉजिकल चेंजेस में आपके आ जाते हैं मूड स्विंग्स, ठीक है। साइकोलॉजिकल चेंजेस में आपका आ गया मूड स्विंग्स, ठीक है। अच्छा जी, फिर आते हैं ट्रीटमेंट पे ना, तो आपने क्या करना है premenstrual syndrome को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपने लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करनी है। पेशेंट को आपने कहना है कि आपने वेट कम करना है, एक्सरसाइज कर, लो लो फैट डाइट लेनी है, सॉल्ट्स जो है वो कम करने, शुगर, अल्कोहल वगैरह ये कम करनी है, high fibre diet, vegetables, fruit, stress को आपने मैनेज करना है, ठीक है। इसके अलावा सीबीटी वगैरह भी आ जाती है। इसके अलावा पेशेंट को विटामिन्स देते हो, vitamin B six, B twelve, minerals में कैल्शियम देते हो, विटामिन डी सॉरी कैल्शियम देते हो, मैग्नीशियम देते हो, इसके अलावा विटामिन डी वगैरह देते हो, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास कुछ नेचुरल हर्ब्स होती हैं जिसमें हमारे पास वाइटस एग्नेस आ जाता है, रेड क्लोवर आइसोफ्लुरेन आ जाता है, ठीक है, और हमारे पास एस टी जॉन वॉट आ जाता है और प्रिमरोज ऑयल आ जाता है, ठीक है। इसके अलावा हम लोग कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी भी यूज़ करते हैं, ठीक है। अच्छा जी, इसके अलावा अगर ये प्रीमेंस्ट्रुअल जो आपके सिम्टम्स हैं ना बहुत ज़्यादा है ना, ठीक है, ठीक है, तो उसमें आप क्या करते हो कि फिर आप उसमें साइकिल रोकते हो, ठीक है, या तो आप कंबाइन ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स दे देते हो, ठीक है। इसके अलावा जो है आप पेशेंट को दे देते हो ट्रांसडर्मल एस्ट्राडायोल, ठीक है, ट्रांसडर्मल एस्ट्राडायोल, उसकी वजह से भी साइकिल रुक जाती है। G N R H analogue दे देते हो, surgery में आप हिस्टेरेक्टमी प्लस सल्फेंगो ओफरेक्टमी, ठीक है। दोबारा बता देता हूँ, पहले आपने लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करनी है, ठीक है, फिर लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन के बाद आपने मेडिकल ट्रीटमेंट, मेडिकल ट्रीटमेंट में मैंने आपको क्या बताया था, ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स दे देनी है। इसके अलावा आपने ट्रांसडर्मल जो है एस्ट्रोजन दे रहे थे, ठीक है, ताकि लेवल जब मेंटेन रहेगा ना तो हमारे पास जो वो नहीं होगा, क्या होता है, ओवुलेशन नहीं होगी, साइकिल नहीं होगी, ठीक है। इसके अलावा आप पेशेंट को एस एस आर आईज दे देते हो जो जो आपके जिसमें फ्लॉक्सिटीन आ जाता है, सिटालोप्राम, सर्ट्रालीन वगैरह, ठीक है, जो आपका हैप्पी हार्मोन का लेवल इंक्रीज़ करा देते हैं, G N R H analogue दे देते हो, ठीक है। फिर surgery में आप जो है वो हिस्टेरेक्टमी प्लस बायलेटरल सल्फेंगो ओफेरेक्टमी वगैरह करा देते हो, ठीक है। अब G N R H analogue जो है ना हम क्यों देते हैं, ठीक है, G N R H analogue से क्या फ़ायदा होता है कि पेशेंट में अम, अच्छा, एक तो ये G N R H analogue हमारे ऑस्टियोपोरोसिस को स्टॉप कराते हैं, ठीक है। दूसरा आप G N R H analogue से अगर पेशेंट रिस्पॉन्स दे रहा है तो वो surgery से भी अच्छा रिस्पॉन्स देगा, ठीक है। दैट्स इट, थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर।